हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए आई हूँ कुंदरू की रेसिपी। मैंने आज ये बनाया है मसालेदार कुंदरू। तो ये मैंने किस तरीके से बनाया वो मैं अभी आपको बता दूँगी। आप चाहें तो इन्हें ब्रेकफास्ट में पराठे के साथ या पूरी के साथ बना सकते हैं और चाहें तो lunch बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं। तो अब मैंने किस तरीके से बनाया वो रेसिपी मैं आज आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने कुंदरू को अच्छे से धो लिया है और अब देखिए इस तरीके से चार पार्ट करके इसको काट लूँगी। एक कुंदरू में से चार पीस करने, अगर आपको लगता है कि ज़्यादा मोटे हैं तो उसमें से आप छः पार्ट भी कर सकते हैं। इस तरीके से आगे और पीछे वाला पार्ट निकाल के मैं सारे कुंदरू अपने काट लूँगी। और उसके बाद देखिए मैंने टमाटर काट लिया है मोटा मोटा और एक हरी मिर्च, प्याज, लहसुन और थोड़ा सा अदरक मसाला बनाने के लिए। अब मैंने जार ले लिया और जार में डाल दी सबसे पहले अपनी प्याज, लहसुन और अदरक। और इसमें अब सबसे पहले मैं अपने सारे मसाले डाल दूँगी। सबसे पहले डाल दूँगी नमक स्वाद अनुसार, हल्दी। देखिए मैं मसाले अपनी सब्ज़ी के हिसाब से डाल रही हूँ तो आप अपनी सब्ज़ी के हिसाब से डालिएगा। अब डाल दूँगी धनिया। मसालेदार सब्ज़ी में धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो थोड़ा सा धनिया एक्स्ट्रा ही डालिएगा। ये डाल दूँगी एक चम्मच जीरा। देखिए कच्चा जीरा मसाले में इस तरीके से पीसने से उस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। ये डाल दी थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी डाल दी हींग। आप कभी इस तरीके से मसाला पीस कर देखिएगा, सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और स्पेशली साबुत जीरे का। मैंने हल्का सा पानी डाल दिया है जार में और इस तरीके से दरदरा मसाला मैंने तैयार कर लिया है। देखिए जार को सिर्फ एक बार ही आपको ग्राइंड करना है तो इससे कि ये दरदरा मसाला तैयार होगा। दरदरा मसाला हमारा बहुत जल्दी भुन जाता है तो इसलिए मैं दरदरा मसाला ही पीसती हूँ। अब मैंने टमाटर पीस लिए हैं, टमाटर का भी बारीक पेस्ट बना लिया है। ये मैंने कुंदरू देखिए काट लिए हैं। ये मेरा प्याज और लहसुन का पेस्ट और ये मेरा टमाटर का पेस्ट। तो चलिए अब सबसे पहले फ्राई करने के लिए मैंने ले लिया लोहे की कढ़ाई, इसमें चढ़ा दूँगी सरसों का तेल। अच्छे से गर्म कर लेंगे और गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी पीली सरसों। पीली सरसों चटकने के बाद इसमें डाल दिया मैंने प्याज और लहसुन वाला पेस्ट। अब इसमें हमें कोई भी मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मसाले हम ऑलरेडी पीस चुके हैं। जब ये चिकनाई छोड़ देगा हमारा मसाला तो उसके बाद हम इसमें छोड़ देंगे अपना टमाटर का पेस्ट। देखिए लोहे की कढ़ाई में मसाला बहुत जल्दी भुन जाता है और बहुत ही कम चिकनाई में, तो आप चाहें तो और भी कम चिकनाई यूज कर सकते हैं। अब ये देखिए मसाला भुन गया है, इसने चिकनाई अच्छे से छोड़ दी है। तो अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर का पेस्ट। ये मैंने टमाटर का पेस्ट डाल दिया और इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर दूंगी और अच्छे से भुनने का वेट करूंगी। देखिए सबसे ज़्यादा जो मेहनत लगती है हमें मसालेदार सब्जियां बनाने में, मसाला भूनने में ही लगती है। मसाला भूनने से सब्जी का टेस्ट अच्छा आता है। अगर आपका मसाला हल्का सा भी कच्चा रह जाता है उसमें टेस्ट नहीं आएगा। तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए ये जब चिकनाई छोड़ देगा तो इसमें ऊपर से हमें दिखने लगेगी। अब चिकनाई छोड़ दी तो इसमें हम अपने कुंदरू डाल देंगे। कुंदरू डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और हल्का सा इसमें मिक्सी का जार धोकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, एक बड़े चम्मच पानी डालना है बस, एक से दो बड़े चम्मच।
उसके बाद इसे ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। बीच में इसे एक बार चेक कर लीजिएगा। ये देखिए कितने अच्छे से कलर आया है और कितना अच्छा हमारा ये मसाला कुंदरू के साथ लग रहा है। तो चेक कर लेते हैं, अभी कच्चे हैं थोड़े से, तो इन्हें हम दोबारा ढक देते हैं। देखिए पकने में इन्हें दस से बारह मिनट लग जाते हैं मीडियम फ्लेम पर। तो चलिए अब देख लेते हैं हमारे कुंदरू तैयार हैं। ये देखिए अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छे से पक भी गए हैं ये और खाने में बहुत टेस्टी बने हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो अब हमारे ये कुंदरू तैयार है। अब मैं इन्हें एक सर्विंग बाउल में निकाल लूँगी सर्व करने के लिए। देखिए जब आप इस तरीके से मसाला पीस कर बनाएंगे तो कुंदरू का टेस्ट बढ़ जाएगा। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.